नमस्ते, आज मैं शुरू करने जा रहा हूं भारत के परम वीर bharatpur के राजा राजा Churaman Thakur, first king of Jat. Jat का बड़ा ही वीरोचित कार्य रहा है, वीरता जग प्रसिद्ध रहा है और ये केवल जाट और हरियाणा के ही नहीं, राजस्थान और पूरे भारत के गौरव रहे हैं। मैं आज विशेष कर कर के भारतीय इतिहास के इस परमवीर जाट राजा, जाट के प्रथम राजा राजा चूड़ामन के बारे में मैं बताने जा रहा हूँ। यह सभी पब्लिक सर्विस कमीशन एवं विशेष करके राजस्थान और हरियाणा के सभी परीक्षाओं के लिए बहुत बहुत उपयोगी है। मैं kumar Utpal, Limca book of world record holder, आज मैं इस विषय वस्तु पर कई वीडियो बनाने जा रहा हूं जिसमें यह प्रथम है, जो आपको राजस्थान ही नहीं, आपको हरियाणा, दिल्ली की परीक्षाओं में यह विशेष रूप से पूछा जाता है। वैसे अन्य जगहों की परीक्षाओं के लिए भी यह काफ़ी महत्वपूर्ण है। आइए मैं बतलाता हूँ bharatpur के राजा राजा churaman thakur, जिनका पीरियड है सोलह सौ पंचानवे से लेके बीस सितंबर सत्रह सौ इक्कीस तक। इनको फर्स्ट किंग ऑफ जाट कहा जाता है। मैं थोड़ा सा इनकी पारिवारिक परिचय के बारे में बता देना चाहता हूँ। ये राजवंश जो है आपको सिन सिनवार यदुवंशी जाट वंश है। सिन सिनवार यदुवंशी जाट वंश है, इसको ध्यान रखिएगा, यह परीक्षाओं में खूब पूछा जाता है। मैं आपको बता रहा हूँ, पिता का नाम भज्जा सिंह, भगवंत सिंह, जिसको ब्रजराज के रूप में भी जाना जाता है। इसके बाद मैं आ रहा हूँ माता। माता इनका अमृत कौर है, जो चिक्स चिकसाना के चौधरी चरण चंद्र सिंह, चौ से चिकसा चिकसाना है, ये भी ध्यान रखिएगा, और चौ से चौधरी है और चौ से चंद्र सिंह है, तो भूलिएगा नहीं क्योंकि यह बराबर पूछा जाता है, बच्चे कंफ्यूज कर जाते हैं, इसलिए मैंने बता दिया। चौ यहाँ पर चिकसा चिकसाना के चौधरी चंद्र सिंह की पुत्री हैं।
भाई इनके अतिराम और भाव सिंह है। और आपको बता देते हैं इनके पिताजी दो शादी किए थे और इनकी जो दूसरी माता थी सौतेली माता, जिनका नाम इंदिरा कौर था, और सौतेला भाई जो था राजा राम जाट पूर्ववर्ती शासक था। इनसे पूर्व शासक जो थे वह आपको इनके सौतेले भाई राजा राम जाट थे। और आपको इनके पुत्र जो हुए, दो पुत्र हुए, एक बड़े पुत्र का नाम मोखम सिंह था और दूसरे का नाम जूलकरण सिंह था। तो यह इनकी पारिवारिक परिचय के बारे में बता देते हैं। थोड़ा सा हम जाट वंश के बारे में बता दे रहे हैं क्योंकि परीक्षाओं को हर एक एंगल से हम पढ़ा रहे हैं। जो किसी भी एंगल से क्वेश्चन पूछे, किसी कोण से क्वेश्चन पूछे तो वह जवाब दे सकें। मैं आ रहा हूँ bharatpur का जाट वंश, जो दो भागों में बंटता है, एक bharatpur का, दूसरा धौलपुर का। इसका नामकरण bharatpur, जहाँ पर भगवान श्री राम के दूसरे भाई आपको भरत थे, उनके ही नाम पर bharatpur पड़ा। मीन्स भरत के नाम पर इसका नाम bharatpur पड़ा। मैं आपको बता देता हूँ इनके कुल देवता जो थे आपको भगवान श्री राम और भरत के भाई लक्ष्मण थे। कुल देवता इनके लक्ष्मण थे, इसलिए वहाँ पर राजस्थान का एकमात्र मंदिर है laxman mandir, जो bharatpur में है। यह प्रश्न बराबर हर एक परीक्षाओं में पूछा जाता है। इनकी कुल देवी है राजेश्वरी मंदिर लोहागढ़। लोहागढ़ बड़ा, लोहागढ़ का दुर्ग बहुत प्रसिद्ध था, वह bharatpur में है, इसको जान लीजिए। bharatpur का जो आपका स्थान है उसके बारे में बता देते हैं। राजस्थान का यह प्रवेश द्वार है या इसको पूर्वी द्वार के रूप में भी जाना जाता है। अब हम आते हैं, थोड़ा सा चर्चा कर देते हैं आपको जो राजा churaman thakur थे उनके पूर्ववर्ती मीन्स उससे पहले जो शासक थे उनके सौतेले बड़े भाई जो थे उनका नाम राजा राम जाट था। राजा राम जाट से संबंधित एक प्रश्न बराबर पूछा जाता है कि वह जो है सो कौन ऐसा शासक था जिन्होंने आपको अकबर और जहांगीर के मकबरे पर हमला कर ध्वस्त कर दिया और उसके कब्र को खोदकर उसकी अस्थियों को, हड्डियों को हिंदू पद्धति से जला दिया, जला करके दाह संस्कार किया। और यह जो था यह क्यों किया गया था? यह इसलिए किया गया था कि हिंदू को भ्रष्ट करने और हिंदू मंदिरों को तोड़ने जो मुग़ल शासक लोग करते थे, कुछ ही एक दो ही जो आपको, तो उन्हीं के लिए यह बदले की राजनीति के रूप में यह कार्य किए थे। तो यह कार्य जो है सो यह आपको पूछा जाता है क्योंकि विरोध करने का यह एक अजूबा हमने पूरे इतिहास में पहली घटना देखे हैं कि जो यह पहली घटना किसी धर्म और मजहब के लोगों को उसके वहाँ से निकाल करके और उसको हड्डियों को हिंदू पद्धति से जलाना, यह पहली बार इतिहास में, पूरे भारतीय इतिहास में पहली घटना है। इसलिए यह परीक्षाओं में पूछा जाता है, इसको आप ध्यान रखेंगे। इनका नाम है क्योंकि बहुत सारे बच्चे राजा राम के बारे में नहीं जानते हैं, राजा राम जाट, लेकिन आपको बता देते हैं इनके पूर्ववर्ती शासक थे राजा Churaman Thakur के यह पूर्ववर्ती शासक थे, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। दूसरी बात आपको बता देते हैं, चूड़ामन जाट की भी आपको बतला देते हैं, बदले की राजनीति इनमें भी आई, अपने भाई से ही इन्होंने सीखा लगता है। मुगलों को मार करके उनकी खाल अपने किले की दीवारों पर टांगने का काम किया और ये भी बदले की राजनीति किया। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये चूड़ामन जो थे कहीं न कहीं मुग़ल शासक से फायदा भी उठाए और मुग़ल शासक पर आक्रमण किए। आगे मैं बतला रहा हूँ, इनकी सबसे बड़ी कूटनीति थी चूड़ामन का कि आपको मारो और भागो, छापामार पद्धति में मारो और भागो, क्योंकि ये छोटे से शासक थे, छोटे से शासक थे और इन्होंने आपको राजा तक स्थापित किया। और आपको बता देते हैं कि इनका राज्य काफ़ी बड़ा राज्य बन गया। तो यह कहीं न कहीं काफ़ी संघर्ष किए होंगे और वह संघर्ष का काल है जब मुग़ल शासक अपनी मजबूत स्थिति में थी, धीरे धीरे वह ढलान की शुरुआत ही हुई थी, ठीक है ना। तो यह बात आप ध्यान रखिएगा। मैं आपको बता रहा हूँ कि यह जो इनकी मारो और भागो की छापामार पद्धति को यह जीवन पर्यंत अपना ध्यान रखा, चूड़ामन की कूटनीति थी। और दूसरी बात है गर्वोन्नति की बात थी कि आपको इनके ही समय में, इनके ही समय में जाट शक्ति प्रचलित हुई, मीन्स जाट का सशक्तिकरण इन्होंने किया और जाट की महत्व को काफ़ी आगे बढ़ाया। पूरे देश में लोग अब चूड़ामन की बात जानने लगे। उनके बाद जो इनके बाद के जो जनरेशन आए वो लोग भी काफ़ी अच्छा कार्य करके जाट के महत्व को पूरे देश विदेश तक फैला दिया। यह एक बहुत गर्वोन्नति की बात थी, क्योंकि जाट शक्ति का प्रचलन इनके ही समय में हुआ, इसको ध्यान में रखिएगा। गतिशीलता की चरमोत्कर्ष, गतिशीलता यह अपने जो अपने आप को और अपने सैनिकों के, अपने सहयोगियों को हर हमेशा गतिशील बनाए रखते थे, गतिशील बनाए रखे। इससे क्या होता था, बाहरी दुश्मन या बाहरी शासक या पड़ोसी शासक इनको पहचान ही नहीं पाता था और यह आज यहाँ है, कल वहाँ है, कल वहाँ से आक्रमण कर दिया और वह बहुत ज़्यादा हुआ, जंगल में चले गए। अब जंगल में चले गए तो जंगल में बाहरी जो स्वाभाविक है, जंगल में उस समय काफ़ी जंगल था, जंगल में भटक जाते थे और उनको लूटपाट भी करते थे और उनको परास्त भी करते थे। यह जो होशियारी उनकी थी, यह जो उनका, और इसमें एक सबसे बड़ी बात है कि अनुशासन को भी बनाए रखते थे और वह जो दुश्मन जो थे, पड़ोसी जो थे, वह भटक जाते थे जंगल में और यह फिर अपने आप को स्थापित कर लेते थे। तो यह एक गतिशीलता को बनाए रखने के लिए यह बहुत ज़रूरी था और यह इसका इनका परिणाम बहुत ही अच्छा आया। मैं आपको आ, आ, इनके आ, कुछ अच्छे व्यक्तित्व की चर्चा भी कर देना बहुत ज़रूरी समझता हूँ। भातृत्व कार्य यह जो है आपको बता देते हैं, जोधपुर के राजा अजीत सिंह के साथ इन्होंने भातृत्व का संबंध निभाया। उनकी बेटी इंद्र कुंवरी जो थी, इंद्र कुंवरी इनकी बेटी थी, उनको मुगल शासक फर्रुख सियर ने अपने हरम में रखने के लिए आपको पूरा इंतजाम करा लिया था। हरम में पहुंचाने के लिए पूरी तैयारी कर चुके थे और पहुंचा दिया, लेकिन इनको ज्यों ही खबर मिला उससे इन्होंने मुक्त कराया। यह एक भाई का अपनी बहन के प्रति एक बहुत बड़ा भाव दर्शाता है। यह बहुत बड़ा कार्य किया। तो इन्होंने आपको जोधपुर के राजा अजीत सिंह के साथ बहुत ही अच्छा काम किया कि उनकी बेटी की लाज रख दिया, हरम से निकलवाया। और यही कारण है कि इनके जो बेटे, प्रथम बेटे थे आपको मोखम सिंह, जब इनको कठिनाई की दौर में मोखम सिंह इनके ही यहाँ अजीत सिंह के यहाँ बाद में आपको ठहरे थे। तो यह जो है रुके थे और उनका बहुत ज़्यादा अजीत सिंह ने बहुत ज़्यादा आपको सहायता की थी। तो मैं ये कहना चाहता हूँ, आप किसी के साथ अच्छे कार्य करेंगे तो स्वाभाविक है आपका, आपको भी अच्छा कार्य करने, आपको भी वह मदद करेगा, स्वाभाविक है। और मैं एक बात और बता देता हूँ, बंधुत्व का कार्य इन्होंने बहुत अच्छा किया। एक राजपूत राजा बुंदेला को कालपी और जबलपुर से मुहम्मद वक्त पठान को राजा churaman thakur ने उनको मदद कर उसे मार भगाया। मीन्स आपको राजपूत राजा बुंदेला को भी उन्होंने आपको कालपी से आपको क्या हुआ कि कालपी और जबलपुर से मोहम्मद वक्त पठान को वहाँ से मार भगाया और उनको मदद किया। तो यहाँ बंधुत्व बंधुत्व का कार्य जो है वो भी बहुत अच्छा किया, भ्रातृत्व का काम यहाँ भी बहुत अच्छा किया। चलिए मैं आगे बता रहा हूँ कि शाही मार्ग को बंद करने का कार्य, जो शाही था मुगल शासक का अपना मार्ग होता था जिसे होकर के व्यापारी निर्भीक होकर के आते जाते थे, वह जो चूड़ामन जो है सिनसिनवार जाटों ने मुरशान और हाथरस के सरदारों की सहायता से दिल्ली, मथुरा, आगरा, धौलपुर के बीच शाही आप मार्ग को बंद करा दिया। और बंद करा करके आपको ये भी कह देते हैं, मुगल शासक इतने बड़े शासक थे, उनसे भी वह टैक्स ले लिए। तो यह एक बहुत बड़ा चातुर्य का कार्य था कि उतने बड़े शासक और अन्य से भी वह टैक्स लिए। मैं आपको बता देता हूँ, मुगलों से युद्ध करते समय चूड़ामन कभी नहीं पकड़े गए, कभी नहीं, जबकि इनके पास उतनी बड़ी सेना नहीं थी। लेकिन उनकी सबसे बड़ी बात थी, ठीक है ना, हवा के रुख को वह पहचानते थे और उस हवा के रुख को पहचान करके वह कार्य करते थे। यह एक बहुत बड़ी कार्य था। आपको मुगलों से युद्ध करते समय चूड़ामन कभी नहीं पकड़ा गया, ना पूरी तरह परास्त हुआ है। तो यह एक बहुत बड़ी बात है। मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि यह जो है सूक्ष्मदर्शी दृष्टिकोण, मौका का फायदा वह खूब उठाते थे, मौका का फ़ायदा वह छोड़ते थे नहीं, हवा के रुख को वह पहचानते थे और किस तरह से अगर पूरब से हवा बह रही है तो पूरब से पश्चिम की ओर चल देते थे, पश्चिम से पूरब की ओर बहने लगी तुरंत तो उसमें चल देने लगते थे। तो यह देखिए आपको बताएंगे, मुगल के राजकुमार आजम और मुअज्जम में आ, के सेनाओं में जाजो एक जगह है, वहाँ पर मुठभेड़ हो गई। चूड़ामन शुरुआत में मुअज्जम की शिविर को लूटा, लेकिन जब आजम कमज़ोर पड़ा, ठीक है ना, जब आजम कमज़ोर पड़ा तो मौका का फ़ायदा उठाकर वह भी उस पर टूट पड़ा। वह इससे इतना सामान प्राप्त किए, इतना सामान प्राप्त किए जिससे वह जीवन भर आर्थिक चिंताओं से परे हो गए। यह इनकी बड़ी सूक्ष्म दृष्टिकोण, बहुत बड़ी सूक्ष्म दृष्टिकोण थी कि आजम और मुअज्जम की सेनाओं की लड़ाई में उन्होंने शुरुआत में मुअज्जम के शिविर को लूटा, लेकिन जब आजम कमज़ोर पड़ने लगा तो वह क्या किया, मौका का फ़ायदा उठा करके अप उसके दुश्मन के साथ मिल करके और उनको ये करने लगा, लूटने लगा। तो यह जो है, जैसे मौका आया, दो के झगड़ों में एक कमज़ोर पड़ा तो कमज़ोर को छोड़ करके दूसरे के साथ हो जाना, यह उनकी रणनीति थी। और इसमें इतना यह आपको बताते हैं, जाजों की लड़ाई में इतना धन एकत्रित किए कि जीवन पर्यंत उनको धन की चिंता नहीं हुई और आर्थिक चिंताओं से वह मुक्त रहे। यह बात आप ध्यान रखेंगे। और आपको बता देते हैं, इसके चलते आपको बता देते हैं सम्राट मुअज्जम की ओर से उनको इनाम भी मिला, जबकि मुअज्जम को शुरुआत में मुअज्जम से ही लड़ाई उनकी हुई, लेकिन देखे कि यह आजम कमज़ोर पड़ रहा है तो मुअज्जम के पक्ष में, तो मुअज्जम सोचा कि भाई यह हमको मदद किया है, चलो उसको आ, उसमें से धन तो एकत्रित दोनों पार्टी से किया ही, लेकिन इसके साथ साथ मुअज्जम से भी इनाम ले लिया। मेष लोग का होता है दोनों हाथ में लड्डू, इनके मुंह में भी लड्डू आ गया, तो और भी इनके लिए बहुत बड़ी बात हो गई कि इधर से भी लूटा, इधर से भी लूटा, और बाद में जो राजा हुआ वह जो है उससे भी इनाम पाया। यह इनकी चातुर्यता थी, इनकी जो सोच जो थी, आपको यह सोच बतलाती है कितने यह सूक्ष्मदर्शी थे। और वह सूक्ष्मदर्शी नहीं होते तो आज इतिहास के पन्नों में इनका नाम नहीं रहता। आज इतिहास के पन्नों में इनका नाम बहुत आदर और श्रद्धा से लिया जाता है और इनका जो क्षेत्र भी काफ़ी बड़ा था और काफ़ी सशक्त हुए। इसका कारण यह जो लड़ाई थी, जाजों की लड़ाई, तो इसमें बहुत धन एकत्रित किया। मैं आपको बता रहा हूँ, इसी धन से इनका आपको बता रहा हूँ, थून का दुर्ग इन्होंने बनवाया, थून का दुर्ग बनवाया। और यह थून का दुर्ग आप जाएंगे तो देखेंगे बड़ा ही आपको अंडरग्राउंड, आप जाएंगे तो देखेंगे अंडरग्राउंड आपको।
यह थून का दुर्ग में आपको अंडरग्राउंड किला है और लेकिन ऊपर वाले किला को आपको बता देते हैं आपको ध्वस्त कर दिया गया, तोड़ फोड़ के धूल धूसरित कर दिया गया। और लेकिन आज भी आपको बता देते हैं यह स्थाप स्थापत्य कार्य जो है सो खुद यह जो है churaman thakur किए थे, जो थून के किलों का निर्माण किया। वहाँ पर रानी माँ की छतरी, घोड़सार, घोड़सार आज भी थोड़ा बहुत बचा हुआ है और नीचे वाला अंडरग्राउंड बचा हुआ है। लेकिन आपको बता देते हैं एक शर्मसार घटना हुई। वह शर्मसार घटना हुई कि जय सिंह ने थून के किले को ढहवा करके मुगल शासक फर्रुख सियर के आदेश पर जय सिंह ने थून के किलों को ढहवा करके घृणा के रूप में गधे से जुतवा दिया। यह भारतीय इतिहास का सबसे शर्मसार घटना है कि गधे से जुतवा दिया, जो जिसके चलते आपको जय सिंह को लोग उतने आदर के साथ नहीं नाम लेते हैं जितना आदर चूड़ामन को दिया जाता है। इसका कारण था यह कोई भी वीर राजा दूसरे वीर राजा को जरूर सम्मान करना चाहिए, ठीक है ना। इससे क्या होता है, दोनों के वीरोचित कार्य का लेखा जोखा लोग जानते हैं और वह खुद लोग चाहते हैं, आने वाली पीढ़ी चाहती है कि यह जो है वीरोचित का राजा लोग करते रहें, ठीक है ना, जिससे गौरवशाली परंपरा की नींव पड़ती है। लेकिन यह नहीं हो सका। यह शर्मसार घटना है, दुखद घटना है। मैं आपको आ, कुछ और बातें बतला देना चाहता हूं जो परीक्षाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। मैं मुगल शाही सेनाध्यक्ष इनको नियुक्त किया गया। बहादुर शाह ने चूड़ामन को 1500 जात 500 घुड़सवार का मनसब प्रदान किया। और इन आपको बता देते हैं कि 1710 से 1711 में सिखों के विरुद्ध जब लड़ाई हुई थी मुगल शासक का, तो मुगल सम्राट का इन्होंने साथ दिया। लेकिन 27 फरवरी 1712 में बहादुर शाह की मृत्यु हुई और मृत्यु के बाद मृत्यु के उस समय जो घटना हुई वह उस समय वहीं पर चूड़ामन थे, जबकि चूड़ामन को सिख के विरुद्ध अभियान में उनका मन नहीं था।
अब मन नहीं रहते हुए भी उसमें वह शामिल हुए थे। मैं थोड़ा सा बता देता हूँ कि चूड़ामन की सैन्य शक्ति के बारे में थोड़ा सा मैं आपको चर्चा कर देना चाहता हूँ कि इनकी दस हजार योद्धाओं, बंदूकचियों और घुड़सवारों और पैदल की सेना थी। मैं इसको ध्यान रखिएगा, इसलिए सब मुग़ल शासक चाहते थे कि इनका जो है उपयोग किया जाए, क्योंकि मुग़ल शासक बाद में आपको बहादुर शाह के बाद, बहादुर शाह प्रथम के बाद जो है धीरे धीरे अपने ही वंशजों में, अपने ही राजकुमारों में लड़ाई होने लगी आपको राजा बनने के लिए, जिससे क्या हुआ कि वह जो है वह कमज़ोर होता गया। मैं एक और आपको बता देता हूं अवसरवादी दृष्टिकोण का। जहांदर शाह के अनुरोध पर चूड़ामन अपने अनुयायियों की एक बड़ी सेना लेकर के आगरा तक गए और जहांदर शाह ने अनेकों सम्मान उनको किया और सम्मान में पोशाक भी भेंट की और दो मुगल सिंहासन के दावेदारों के बीच के युद्ध में दोनों पक्षों को, मैं फिर से बता रहा हूँ, यहाँ भी दोनों पक्षों को लूटा और यहाँ भी जहांदर शाह के अनुरोध पर जो हुआ वहाँ भी उन्होंने लूटा। मीन्स इन्होंने मुगल शासक के आंतरिक जो लड़ाई होती थी उसमें फ़ायदा उठाए और जिसके कारण इनको अपना और सुसंगठित आपको आप यह जो है अपना राज्य को गठित किया। जाट जो जाट लोगों का इन्होंने नेतृत्व किया और जाट को एक प्रबल शक्ति के रूप में इन्होंने स्थापित किया। मैं ये कहना चाहता हूँ, लेकिन इनके दोनों बेटे के बीच में आ, आपको आपसी लड़ाई हो गई और जिसमें बड़े बेटे बड़े बेटे मोखम सिंह से इनको बकझक हो गई, जिसके चलते इन्होंने अपना समझिए कि आत्महत्या कर लिया। और यह जो है एक वीर जो बहुत इतिहास में एक नाम स्थापित किया, वह चले गए। यह एक दुखद अंत हो गया। चलिए, मैं आपको एक बात ज़रूर विश्वास दिलाना चाहता हूं कि आपको दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान की जितनी भी परीक्षा से संबंधित बातें हैं उसको वन बाय वन हम करते रहेंगे। लेकिन आप ये मत सोचिए कि यह bpsc में नहीं पूछा जाएगा, यह जो है UPSC में नहीं पूछा जाएगा, लेकिन यह जो है आपको राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली के लिए तो सर्वोपरि है। चलिए, जय हिंद, जय भारत।